साथ्य गुरु जाए गुरुदेव साथ्य गुरु श्वामी का संदेशा लाए कुम्भो मिले में सब को बताए पावन तट तिरवेणी का है सांत समागन कथा सुहाए जन जन से मिलते सत संगी सेना चलती है बहुरंगी सत गुरु का संदेशा सुनावे स्वामी जी का नाम बतावे करते हैं मेहनत सब भारी हो जाओ नर नारी साकारी सत गुरु बचन मान लो फेरे सत गुरु बचन मान लो मेरे मन को मोडो नाता जोडे सामरंग सत गुरु है नामी सामरंग सत गुरु है नामी भजन करो मुकती पदहेरे सांत संदेश सुनाने आए नाम भजन मन गाने आए चे तो चे तो हे नर नारी वरना परिवरतन अति भारी सत गुरु शामी तुम्हे जितावे लख चावराशी के फंद कटावे लख चावराशी के फंद कटावे सत गुरु नाम की माला फेरो सत गुरु चरणन को तुम हेरो सांत हमारे दाता नामी माफ करेंगे गलती स्वामी सत गुरु जय गुरु देवाया नामी कोटी वांदना कोटी प्रणामी शात्य गुरु जय गुरु देव आत्य गुरु जय गुरु देव है प्रेमियों हम सब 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 संगम तड़ पर अपने शदूरों का संद्रीश देनी के लिए जन्मानस को साकाहर सदाचार का पाट पढ़ाने के लिए आए हैं तो शुविश हम लग करके उस काम को कर भी रहे हैं साध शाज स्व्ञरंद्यान घयान हो राहें DAN अब जब स्वाम को शाइम मिरता है Ugh तब फूड़ा मुड़ा मालिक की आदगारी है प्राधण पाट्श्व मेरा द्यान भयन जो आदिश मालिक का उसको पालन ही करना है कि गुरु की वाड़ी को मानना ही पूर भक्ति कहते हैं जो गुरु को मानता है आध गुरु को मानता है तो नाम को तु सबी मानती आधि राम नाम, शद्गुरु नाम, राधाय नाम, किस्ने नाम, अरे नाम, वश्य जैगुर्दीव नाम, जन जन की जबान कर जब जैगुर्दीव आएगा, सच्ची स्वतन पता का तबाना मत वाएगा। पर प्रेमियों, तुम स्वामी भक्त हो, स्वामी इसे लगन लगाई है, सद्गुरु भक्त हो, और हमारे स्वामी सद्गुरु उस प्रभु से मिले हुए हैं, तो उस प्रभु से हमारे स्वामी सद्गुरु ही मिलवाएगे, कोई दोसरा ने मिलवाएगा, और सद्गुरु में जो बताया है उस मार्ग पर ही हमें चलना है सद्गुरु हमारे स्वावी महराज हर प्रकार से सर्वक्य हैं अंदर बाहर दर्सन परसन हो रहा है अंदर बाहर किस तरह दर्सन होता है जब हम लगां लगां करें अंदर भी देखते हैं को बाहर से में वह सुज करते हैं अगर रंतर में हो नहीं देखेंगे तो बाहर से में कर पाएंगे अंदर में जो लीडाग नोहया दिखाते हैं और प्रसनों के उत्तर देते हैं कि मार्ग दर्संद करते हैं ऐसे ही समरसंद का काम होता है समरसंद पूर्य अभेद बताते हैं कि जब तुम्हारी दिविश्टी ज्ञांच चुछ घरड़ाई पुलेगी तब प्रभूराम के दर्संद होंगी निरण्यन भगवान के दर्संद होंगी जब अपने सद्गुरु से प्रेम करोगे अपने स्वामी से प्रेम करोगे उनके बताय हुए निसानी पर चनुगे तब नभी सद्गुरु की मिहर होगी जब तुम सद्गुरु में मन लगाओगी अगर तुम्हारा सद्गुरु में मन नहीं है तो तुम्हारा जीवन सफल होने वाला तो सबसे पहले स्वामी महराज अपने सद्गु मिलेंगे तद पस्चात प्रभुराम के दसन होने के बाद प्रहम पत्पर जाएंगे और उधर मालिक से मिलते रहें आते जाते रहेंगे तो मीरा भाई ने भी कहा लाली देखन मैं हो गई मैं भी हो गई लाल और जब मैं लाल हो गई तो मुझे परमानंद शुक्त राप्त हुआ उसी तरह जब तुम जाओगे ब्रहम पर तो तुम भी लाल हो जाओगे और तब गुरु महराज के लाल कहना ले लगोगी अब ब्रहम पत पर जाने लगे आने लगे गुरु के दरसन परसन होने लगे बात चीत होने लगी तो अब तो तुमें पता ही यह है कि गुरु महराज का क्या देश ने देश है आप से कहेंगे कि आपने देखा तो अजर हमारा विनासी हैं उनका कुछ होने नवाला नहीं नहीं तुमारी चर्मा पोने को उसको देखा है और हमारी अंतरात्माने प्रेश्वामी को देखा है तो प्रेश्वामी अंतरात्माने स्वामी को देखा है वो तो सच्ची चीज है सच्चे समरस्ष्ण सद्गुरु को उसने दिखा है और सच्चे स्वामी से सच्चे सद्गुरु से लगन लगाए हुए है और स्वामी से लगन लगाना सद्गुरु से लगन लगाना सद्गुरु में होना ही सुरत का काम है सुरत स्वामी से लगन नहीं लगाएगी तो जाएगी कैसे जब तक तक सुरत स्वामी में नहीं होगी तक तक कुछ होने वाला नहीं है जब सुरफवान हो जाएगी सबी मिलने वाला है जब अंग संग सम्हर श्मुनieben कजिया मैं नाम जालुकर नाम , बॉली अनंत नाम वैसे केते हर अनंत हर कथा अनंता शब्द रूस व्याप्प भगमंता यह सब्द पर पसारा बना हुआ है और शब्द भजन है तो शब्द जो भजन है तो हमारे प्रम्हांड में अंतर घट में अंदर में उतर लाएं दिवाणी वर्भाणी शुनाई देलती है प नाम भजन करेंगे अपने सत्रु के श्रना घूंगे चरण समय कहेंगे तो अवसे ही सब्द सुनाई देगा तो कहते हैं श्याएं आपड़े प्रेम का पढ़े सपन्तित हुई जो ड्याइए अज्जर प्रेम का पढ़ गया प्रेम लग गया मन मंगन हो गया नाचने लगा अपने स्वामी के सामने तो स्वामी भी फुशो करके फुश को बक्सिते देते देते है प्रेम्यों जब साधना बनती है तो अंदर भी वही बाहर भी वही जब इस मालिक की दया महर होती है स्वामी की दया महर होती है होती है तो क्या खुला क्या बंद अरे आख बंद करोगे तप्री दिखेगा और नहीं तो बान में एक होगे मालिक जया कर दो बाहर चल लहें कहीं जोकर न अब जाए ऐसा होता है अलों की जब चम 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 रिल चलने लगती है वो प्रकासाने लगता है तो चका सब्सक्राइब करते हैं इसको भी वहीं चम चम हाट दिखाए पड़ती है तब सादक प्रेमी कहते हैं मालिक फोड़ी दया कर दो इस अंसार में चलना है तो ऐसा दीजिए साहीं इतना दीजिए जामें पुतुम समाए मैं भीवों का न रहूं साज लातना का इस तरह प्रा सञा माराग परमिशन न लॉसर बख्याद है इनके प्रेमियों ने अद्बुद आलोकिक दर्चन की और आप हैं जो सब कुछ मिन रहा है तो में जान नहीं अर्वारा यह क्या नहीं है हम आप यहां पर आये हैं तो इनकी मौज महर और यहां पर आए हैं तो घ्याद वाई नहीं कि है पग पग जब उठता है तो हर पग पर साथ पुरू महराज देते हैं हमारे सब देते हैं और यह कहते रहते हैं कि बच्चु जहां तुम तुमारा दलवा होता है पहर पतावां में आते लिया विशाते हुए चलते हैं काटे नहीं लगते हैं एक समय की बात है स्वामी महराज के आदेश से हम इधर मिल्यापुर बनारस की तरफ से वापस उध्या जा रहे थे हैं फैद्या स्टेशन पर उ जब फटरियों से निशे बजड़ी में परा तो उसमें भड़ कटया कांटा फेला हुआ है जब पैर परा तो मोले तोर से उस समय जब पर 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 कांटा लगा तो ज़ए पर देशन निकला और फट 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 थोड़ा आगे बढ़के पलेट पर चलगे ढोला और बहुत बड़ा प्यांखा भटकटेया को इसको एक प्यांटा नहीं लगा उपर चड़गे मालिक ने आदेश किया कि बच्चु यह जो कुछ दिये हो यहां यह जो तहल रहे हैं मैंने गुरु आदेश का फालन किया सब खिला थे फिर गाड़ी पकड़ी और रुदवरी गराम बड़ेला के लिए चलेए जुबारा मालिक का अदेश्वा फिर मैं निकला तो नहीं के पाउट निकला केते संत मिलन को जाईए तग माया भिवान जो जो पक आगे बड़े फोटीन जग शमान एप्रेमियों जब बारा निकला और जैसे सतीर जय उप्रेमियों मंदिर ग्राम बड़े लाते आगे पैर बड़ा गुरु मरा ने का सुन चपल भहें ले आगकी बार हाथ हम नहीं र अख़ पल पहन कें दो शुचा उसनल में कैल क्या होंब भी बता यह होने जो भी बताएंगे तो सवामी थाओतuar तो जब तुम स्वामी भकट बहुंगे तो आनामी जो इमिल दाए हैं अर Olay और यहीं तो आनामि में यहीं सवामी डरू है यही सद्गुर्ज तर्लव रतन है और अगर यह मिल गए का तुछ है तो सब्सक्राइगा हम से मागतवसर मिल सकता है हम आपके गुरु भाई है पर सत्गुरु नहीं मिल सकता हम सत्गुरु को नहीं दिला सकते मुझे खुद भी प्राप्र हो तो कोई अपने भगवान या प्रभु का बटवारा नहीं करता वो समझता है मेरे प्रितम दम यह मेरे स्वामी यही मेरे सत्षु यही मेरे अनामी ऐ देमियो जब सत्षु श्वामी अनामी ने मौज़ दो मीरा हिरते को मिला तो मीरा हिरते और करिया सेनी जिनको मिला वो सब ने बटवारा नहीं किया क्यों नहीं किया जब गोशामी के पास करिया और सेनी गई तो करिया को इतनी लगन लग गई थी कि वो स्वामी से तक्काल मिलना चाहती थी सब्गुरू से मिलना चाहती थी कि हमें वही मिल जाएं बाकिये में कुछ चाहिए नहीं अब प्रेम के बिवाल हो गई कि तो उनके सिस्ट हिर्दे एहिर ने वहाँ पर बैठा करके उस साथना में पूरे थे उन्होंने पूरा अब उसे जब मिला तो और अनंद आया अब उतो उसमें इसी लगन जाई कि अब भिना स्वामी के दर्धन के मुझे को चैन नहीं है इसी तरह मीरा भाई को लगन लगी जब मीरा को लगन लग गई तो भी नाचने गाने लगी इसका प्याला अभी गई कुछ भी नहीं हुआ पिसका प्याला उन्होंने प्या पर देखने में प्या वास्तों में इसका प्याला उन्होंने नहीं प्या पिसका प्याला तो उनके सत्गुरु ने प्या तुकि उन्होंने जब इसका प्याला पीने के लिए सामने आया तो उन्होंने प्रणाम किया और गुरु को अरपन किय अपने शेक्री विषू जिसे तुम भोजअ पाथ मैंको को हएगी नो तुम ने तुझकोilar भानालिया सब पुश्क कहते हैं तॉन तनमान अधन सब अरफड क्या लागे मेरा जब शरीर ही मेरा नहीं है आप सब सोचते हो कि स्वामी महराज को हमने बहुत कुछ दिया और आएंगे तो और कुछ देंगे पर तुम्हारे पास क्या है सब तो नाश्वान है क्या दे रहे हो नाम भजन की कमाई उन्होंने मांगी है बाक कुछ झीवात्मा अगर अगर अपनी स्व्रक्ति अगे अतना स्वामी महराज को कर दो अपने सत्वनों को कर दो तो तुम्हारा कल्यार हो जाए 2020 अगर हैPad on the future पैसा देंगे तो स्वामी महराज को कोई खरीदने वाला नहीं है मांगते तो तुमी हो तुमारे लिए प्राफना भी उन्होंने लिखवाई मेरे प्यारे गुरुदातार महताद्वारे खड़ा 2400 बंटे के मंगते हो इक मांग रहे हो फिर भी बन रहे हो दादना सेट के हम तुम्हारे पास जब कुछ आए ही नहीं तुम्हारा सरीर भी तक नहीं है यहां देना पड़ेगा और उसे ही उस धाम में जाना है तो क्यों ना हम उसी को दान कर दें अपने शद्गुरू को अपने महराज को तो जब हम इस सुरत जीवात्मा को दान करेंगे कि यह वालिक प्रफुराम के दर्शन होने के बाद प्रम के दर्शन होंगे और गुरू के साथ सब्धाम भी चले जाएं प्रेम से जब स्वामी के चरणों में रहोगे तो तुम्हें सब्धुस मिल जाएगा बजन भी बन जाएगा और मोती मुक्ष परंपद भी मिल जाएगा एक बार स्वामी जी ने बताया कि गुरू ददा महराज ने कहा देखो मेरे पास नहीं रहना है मेरे पास रहोगे गुरू ददा महराज ने गुरू महराज से कहा मेरे पास रहोगे तो मुझे में भीकार निकालोगे बुराई डूडोगे इसलिए मेरे पास मत रहे बाहर चले जो भी जन करोगे और साथ रोटी मान करके लाना रोटी के ल गुरु महराण निकल पड़े उस दिन तो रोटी आमानते खाते रहे गुरु महराण ने 24 घंटे में से 22 घंटे बैठ करके भजन किया और आप का ओ 22 ड़ी बैठा निया ता 22 घंटे बैठ करके उन्हों तब उस अब प्रमात्मा नामी को और कुल्चिजों को प्राप्त किया आज से 22 मट भी बैठा नहीं जाता गुरु महराज 22-23 घंटे में एक शुकी रोटी खाते थे आप तीनों टाइम खाते हो फिर भी आपका बेट नहीं भर रहा अब पुलना कर लो जब बताया गुरु मह खाए हो टकार आएगी बजन को एसे होगा गुरु महराज ने समझाया कि बच्चु दो रोटी की भूख है तो तेड़ ही खाना तीन की भूख है तो दो ही खाना कम खाओगे तो कम खाओगे बजन को भी आएगा फिर प्रेमियों स्वामी महराज चित्रपूट पहुंच ग अब गुरु महराज ने देखा कि तीन दिन से भूखा भूखा बैठा है तो गुरु महराज ने एक चिसान का मुकादमा बताता उसको शब्द लिए कि हनमान जी के मंदिर के सामने जो महतमा बैठा है पांग सेर लट्टू चढ़ा दे मुकादमा जीत जाएगा उसने सुन अ करके हमको जो बताया है रट को हमो जानते हैं पांश के लोड़ नगरन नगरें मिली राम उसामाने में माहराद को लटू दे करके पढ़ा गया आगया अगी आपस्वामी महराद करते कि क्या लटू प्हाने पड़े मैंने कहा था कि एक रोधी खाना और मान करके लाना बताओ तीन दिन तुम भोके बैठे रहे मुझको कैसे ब्रदास होता तुम्हें वं तुम्हारे भजन से कार्ण करके गिया है अज़ाओ भूरादे संब देगे देखो जो आदेश घृरुँ का खुश्य माहराज का है हमेशा कहीं भी तुम जाओ चाहरे में परचार में तो कं से कम दो किलो आड़ा जरूर ले करके साथ में जाओ बंडारे में खोलो और जो हो सके तो दे भी दो जिससे तुम्हारे भजन से कटेना और नहीं तो जो लाया है उसके उसका उसमें तुम्हारा भजन काटके जाएगा यह प्रेम्यो गुरु मराज का अदेरा सचाहसा है और अपने स्वामी से ही मन लगाना और साथ की में भजन करना भजन कर प्रवी शामी को प्राप्टर करना ही हमारा तुम्हारा अब है आए प्रेम्यो यह त्र्वेणी का पाल नहीं त्थकें यहां गुरु महराज कई बार आए जहां आप लोग बैठे हो यह प्रहम पुरीद जगे हैं राम भी आए हैं भरतवाज मुझी का असरंग तो है ही तीर्थ राज परियाग भी यही है तीर्थो का जाजा जाजा और स्वामी महराज भी यहां कई बार आए सन उनीस सो च्छीआशी और सटासी की काफिले का समापन यहीं पर किया है फिर उसके बार में ूजजा अवहन दिएख के लिए हैं किस्टी आपको सादमा भी करवाई और पुराइच चोड़नें प्रिस्छा जाल्प की बात ही दो लाए हैं और उच्छ कोटी का सस्तंग गुरु महरां ने शुरत स्वामी का यहां पर सुनाया उन्होंने इस उन्हाया था कि बच्छु गोश्वामी दी राजापुर में रहते थे राजापुते में रह करके पूरी साधना पूरी करने पर जब उनकी ख्याती पहली तो हिरते नहीं कासी के रहने वाले वहां नोकरी करते थे तो उन्होंने भी सुना उनको जाकर के दिछा हाथ जोड़ करके ब्रह्म भाव से मिनए किया तो भूश्वामी जी ने नामदान दे दिया अब नाम भजन करने लगे निक्पत गुरू के पास आने जाने लगे जब स्वामी महराज के पास हूं भूश्वामी जी के पास आन जाना चाहते ही घर तो कहा ठीक है बच्चा चली ज़िए उसमें नदी से ही मार्ग था नौ मार्ग से बेपार होता हुआ हिर्दे राजापुर से अपने घर काशी आ गए परुनांदी के किनारे उनका कोई काशी में मकान था जब कुछ दिन भीता अब पूरा सिस्था वो अपने पुछे से के पाख चलना चाहिए है चितना प्रेम बाप पने बेटी से नहीं करता कुछ से कई गुना जदा अपने बच्चे से प्रेम करता है अइसी जया महरों करते हैं कि कोई भी नहीं कर सकता जो काटे में अपनी हतेरी लगते और तुम्हारे तलवे को पैर तुमको शोचना चाहिए कि ऐसे तुरलब संथ सत्गुरु को पादेने के बाद और नाम्रतन धन मिलने और मोलंग धन मिलने के बाद भी जीमन गवादो तो ठीकार है अब दुबारा ऐसा मिलने वाला नहीं है अगो शामी जी तीरे धिरे करके काशी पहुंचे जब काशी पह माचा की प्रेमियों यहां कोई ही जैए रहे तो काहां महराची रहते हैं तो कहां जरासंदेशा विद्लो और कह देना की महराची आए हैं रजाफुन से तो जब उसको सुचना मिली कि हमारे स्वामी आया है जोरता हुआ नसता हुआ है और चरुनों में गिर गया और कहा इनारे उने कुटी बना दिए और गुट पर सेवा के लिए आने जाने लगे फिरोध होने पर घर में तुम्हें छोड़ सकते पर अपने स्वामी को नहीं छोड़ सकते दीरे दीरे जब वो स्वामी जी सुनाने लगे उनकी ख्यात पड़ी तो वहां पर जो पंडा फुजारी फ्रें उनका विरोध करने लगे स्वामी लिगां जब पंडा फिरोध करने लगे कि यह गणांगा को नहीं जम्रा को नहीं मांते यह नहीं मांते ओना पर प्रकायर दुख से ऑपने स्वामी को नहीं छोड़ा तो आए सहसंगी ओं तुम्हें भी सोचना चाहिए कि इस दे अपने श्वामी क्या साथ ऐसे छोड़ रहे हो जब जिहास गवाहे कभी भी किसी प्रेमी ने अपने समरस्तन सदुरू को पाने के बाद कुछनी साथ नहीं छोड़ा तो है प्रेमी में हमारी बेंती प्रात्ना आप से ही है कि आप सब लोग लग करके समरंग ध्यान के दो करो और देखो जो धाम बड़ेला कराम बड़ेला है तैसीर रुदोली जिलायज्या है जाबार में पा गुरु मराज के खंट बैठा के गुरु मराज का अंतरा देश है यहाँ पर जो प्रेमी आएगा तीन बार भच्चे मन से ध्यान बजन करेगा उसकी जिब्राक फुल मार्च को मां शुरात्री के उसर पर कारी करण होगा शाधना के लिए वहाँ आपने स्वामी की ही जर्चा होगी स्वामी का ही सश्ञ होगा बाती कुछ भी नहीं होगा भोजन और भजन स्वामी की जर्चा होगा और प्रेमियों यहां पर आए हो तो शाकाहरी पुजार कर ही रहे हो ठक तो जाते ही हो धिर भी उसी ठकान में जैसे ठकान आ गई तो शुष्टी आती है उसी शुष्टी में अपने स्वामी की आती है कि हम स्वामी को प्राप्ट करें यही आपके बिल्की प्रात्ना हमारी है और हम तो आपके शेवादार हैं वाचमें समझ लो शेवादार समझ लो गुरु भाई है आपके हम कोई महराज वहराज नहीं है ऐसा मत मान ले ना हम आपके शेवादार गुरु भाई है और सबसे प्रेम करते हैं स्वामी महराज ही सब के स्वामी है वही सब के सत्गुरु है वोई सद्गुरु जय जी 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 उनay six-day começo अपने शद्गुरु को सद्गुर्य ही कहते हैं सर वे बीना सद्गुरु के कोई मिनता नहीं इसले सद्गुरु को ही सकते पहले याद करते हैं स्वामी को याद करते हैं कि अपने स्वामी सद्गुरु को जानते हैं और इन्हीं चर्णों में रहेंगे आए प्रेमियों आप सब भी सितरे लगत मगाने करके सब्सक्राइब करते हैं कोई दूसरा पार करने वाला नहीं है अपने शत्गुरु नहीं पार करते हैं दूसरा कैसे पार करें गुरु जाए गुरु जानते हैं शत्गुरु स्वामी ने वेद बतायो नाम भजन अंतर मन गायो मुक्ति पद का मारग दीना लख चौरासी का खंडन कीना लख चौरासी का खंडन कीना शामरत शंत सत्गुरु नामी कुल मालिक है पुरु शाय नामी कुल मालिक है पुरुस अनामी हम अशब को लेने हैं आए नाम दात सत्गुरु जी बताए शाब्द पकड़ी चली चलो घट द्वारा जीव आत्मा को उत्तारा सत संगत स्वामी जी राजे अंदर अनुभव बाजे बाजे सत गुरु चरणन चरण बंदना सत गुरु चरणन चरण बंदना नाम भजन अंतर मन लागे सत गुरु जाए गुरु देव सत गुरु जाए गुरु देव प्रेमियों अब ध्यान और वजयत करना है इस पर बैट करके स्वामुहिक और जितने भी प्रेमिय हैं यह कहते हैं कि हमें नहीं दिखाई पढ़ता सुनाई पढ़ता है तो यह जो उंगुली है हाथ की यह वाली यह उंगुली हाताय बहने अपनी बिंदी पर रखेंगी यह से यही पर सुरत जिवात्मा बैठी हुई है और पुरुष लोग भी जहां तिलक लगाते हैं यहां मत्य में दोनों भंगों के बीच रख लेंगे और सिर्फ स्वामी जी का ही नाम बोलेंगे अंदर में जो स्वामी महराज ने नाम बताया वही बोलेंगे अंदर में यह की नाम है और स्वामी महराज को ही याद करेंगे दूसरे को नहीं और जैसे यह आख रुकेगी बाहर की स्वामी महराज का दरसन का यह उंगली इसलिए रखाई जाती है कि तुम्हारा मन भागता है जब तुम्हारा मन दिकेगा यहां पर और मन दिकेगा तो यही घाट है यहां दिखाई पड़ेगा यही गुरू की बैठक है यही बैठक है यही बैठक है असली कुर्चवार यही है यही गुरू माराज 24 गंटे बैठे हुई है अगर आप चुस्ते हो कि हमसे गुरू कहीं दूर चलेगे तो यही बैठे वे जो विजने गंटे कहीं जाते आते नहीं जब नामदान देते हैं गुरुवराद दोशी समयात कोल देते हैं और तुमारे 75% कर्म वो ले लेते अपने उपर और इस घाठ पर वो बैड़ जाते हैं अब तुमें वो लाभी खैमला हैं और भोशागर से पर लगाने वी वाले हैं वो यही पर बैठ जाते हो तुमी लेगे जाने का फूरा कौल करार करते हैं इंतिजार करते रहते हैं कि कब आएगा और हमारे साथ चलेगा तो यह प्रेमियो यह जो चर मापे हीरती है इसके कई बेद हैं और जितने भी प्रेमी मेरी बात को सुन रहे हैं जिन का सुगरंग ध्यान भजन नहीं बनता मैं उसको समझाओंगा और गुरुमरा से प्रतना में भी करूँगा और ओभी करेगा दया करेंगे बन जाएगा तिकाय सुनाई पड़ेगा बाती कतम गुरु से रोज बात होगी किसी कुछ भूच नहीं नहीं फिर उससे अच्छी वह और क्या बात हो सकती चात्य गुरु ज